है, ये उनका एजेंडा है, उनका पार्टी का मैनिफेस्टो में है। विधानसभा चुनाव है, इसमें मन बना लिया है बिहार का जनता कि नीतीश कुमार की सत्ता को पलट देना है। सड़कों पर उतर के आंदोलन करने लगे तो ये तमाम जो मुद्दे हैं बिहार विधानसभा चुनाव में प्रभाव डालेंगे और एन डी ए की सरकार को बिहार से इस बार उखाड़ को फेंकेंगे।
जो
वो कह रहे हैं दूसरे लोगों को या कि दलितों की हत्या होगी तभी उनको नौकरी मिलेगा।
Amar Azad जी, क्या लग रहा है बिहार विधानसभा में किस तरह की रणनीति तय की जा रही है? नीतीश और जो एन डी ए की जो फिलहाल गवर्नमेंट है, क्या उसका मुकाबला करना संभव है या नहीं?
बिल्कुल संभव है। जिस तरह से आरक्षण और संविधान के मुद्दों पर और लगातार जो एन डी ए की सरकार है वो लगातार जो संवैधानिक अधिकारों को ख़त्म करने का प्रयास कर रही है, जो आर एस एस की विचारधारा पे चल रही है, और बिहार में जिस तरह से मजदूरों का पलायन हुआ है, मजदूरों को कोरोना में समस्याएं हुई हैं और जिस तरह से एट्रोसिटी की घटनाएं दलित आदिवासियों पे बढ़ी है, तो पूरा का पूरा जो समाज है, मैं सिर्फ दलितों की बात नहीं कर रहा हूँ, अन्य जाति के लोग जो हैं, सामान्य वर्ग के लोग भी हैं, नीतीश कुमार की नीतियों से परेशान है। और इस चुनाव में जो दो हज़ार बीस का चुनाव बिहार विधानसभा चुनाव है, इसमें मन बना लिया है बिहार का जनता कि नीतीश कुमार की सत्ता को पलट देना है।
लेकिन लगातार दिल्ली से ये वायरल हो रहे हैं, ये पोस्ट ट्वीट किया जा रहा है कि अमित शाह और मोदी का जो षड्यंत्रकारी नीति रहेगी बिहार में, वो RJD और तमाम ऐसे अपोजिशन दल को ध्वस्त कर देगी।
नहीं, देखिए, जो अमित शाह है और जो दिल्ली की नीतियां हैं, तो यहाँ बिहार में जो लालू प्रसाद यादव जी को जिस सामाजिक न्याय की जो पार्टी है, उन पार्टी पे जो उनके अभी तेजस्वी जी नेता है, तो युवाओं का एक रुझान है और उन बिहार में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि बिहार लोकतंत्र की धरती रही है, यहाँ अशोक रहे हैं, बुद्ध की धरती रही है। और जिस तरह से जो युवा बेरोजगार हुए हैं, अभी देखे होंगे कि हाल फिलहाल के ही दिनों में करोड़ों की संख्या में युवा ट्विटर पर ट्रेंड करवा दिए, सड़कों पर उतर के आंदोलन करने लगे, तो ये तमाम जो मुद्दे हैं बिहार विधानसभा चुनाव में प्रभाव डालेंगे और एन डी ए की सरकार को बिहार से इस बार उखाड़ को फेंकेंगे।
जो लोग दिल्ली दिल्ली से पैदल आ रहे थे लॉकडाउन के दरमियान में, कोरोना काल में, क्या वो लोग तैयार हैं bjp और नीतीश जी को टक्कर देने के लिए?
बिल्कुल, वो वो देखिए, वो अपने दर्द को कभी भूल नहीं सकते हैं, वो अपने पाँव में पड़े छालों को वो भूल नहीं सकते हैं। और जो भूखे रह कर कर के सैकड़ों मीटर हजारों किलोमीटर वो चल कर करके पैदल आए हैं, तो उस दर्द को भुलाया नहीं जा सकता है। और क्योंकि बिहार में रोज़गार और रोज़गार का साधन नहीं है, उद्योग धंधे नहीं है, कल कारखाने नहीं है। अगर बिहार में ये सुशासन की सरकार अगर कल कारखाने उद्योग धंधे लगाते तो आज बिहार से लाखों करोड़ों जो मजदूर हैं, गरीब शोषित हैं, उनका पलायन नहीं होता और यहाँ उनको रोजगार मिलता और वो इतने कष्ट में नहीं होते।
लालू जी का विकल्प तेजस्वी है क्या?
लालू जी, देखिए, लालू जी का विकल्प कोई हो नहीं सकता है। लालू यादव जी की आइडियोलॉजी, विचारधारा और उनके जैसा कोई हो नहीं सकता है। मगर जो सामाजिक न्याय, आरक्षण, संविधान के मुद्दों पर, बेरोजगारी के मुद्दों पर जिस तरह से मुखर होकर कर करके बिहार की सड़कों पर लॉकडाउन में भी Tejasvi Yadav जी लगातार बिहार की जनता के साथ रहे, आरक्षण संविधान को बचाने की लड़ाई को हमेशा जारी रखें, तो कहीं ना कहीं उनका खून उनके अंदर भी दौड़ रहा है और वो अच्छा करेंगे। युवा हैं, हम लोग भी युवा हैं और हम लोग मिल कर करके एक अच्छी सरकार बिहार में बनाने का प्रयास करेंगे।
जो जो चुनाव नज़दीक आ, आ रहा है त्यों तो जो है नीतीश कुमार नित्य नए लुभावन जो है घोषणा कर रहे हैं कि दलितों को ये कर देंगे, नौकरियां दे देंगे, इतना लाख रुपया दे देंगे। इससे कहाँ तक आप इत्तेफाक रखते हैं? क्या इस चीज़ में दलित जो है, दलित वोट बैंक जो है वो नीतीश के खेमे में आ जाएगी?
देखिए, मैं पहले बिहार से मैं लगातार मैं पिछले दस सालों से दलित राजनीति में हूँ और मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ से दलित आंदोलन को धार दिया जाता है, दलित मुद्दों के लिए लड़ाई लड़ी जाती है, संवैधानिक अधिकारों के लिए। तो इस तरह से जिस तरह से नीतीश कुमार अभी दलित वोट को रिझाने की कोशिश कर रहे हैं, ये एकदम बिल्कुल गलत है। वो प्रवोक कर रहे हैं। मैं एक लॉ का स्टूडेंट हूँ, वो कह रहे हैं दूसरे लोगों को या कि दलितों की हत्या होगी तभी उनको नौकरी मिलेगा। इसका मतलब अगर गोली कपार में लगेगा तभी आप उनके परिजनों को नौकरी मिलेगा, अन्यथा वो भूखे रोड पर ही रहेंगे। इस तरह का जो हत्या होने पर नौकरी देने की बात है, बिल्कुल गलत बात है। आप पहले भी हजारों की संख्या में बिहार में दलितों की हत्याएं हुई हैं, दलित महिलाओं के साथ रेप हुआ है, मारपीट की घटनाएं हुई हैं और और कई नरसंहार हुए हैं जिनके आरोपियों को बरी कर दिया गया है और नीतीश कुमार बिल्कुल चुप रहे हैं। वो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में याचिका भी दायर नहीं कर पाए कि अगर बात है नरसंहार की मैं बात करना, जहां अंठावन दलितों को काट दिया गया था और दो हज़ार बारह में उनके सारे आरोपी को पटना हाई कोर्ट के द्वारा बरी कर दिया गया। उस समय नीतीश कुमार तो कुछ नहीं बोले, उस समय उनकी सुशासन की सरकार। आखिर में नीतीश कुमार से मैं पूछना चाहता हूं कि उन अंठावन दलितों का हत्यारा कौन, जब सभी आरोपी बरी ही हो गए। अमीर दास आयोग बना था यहाँ, बिहार में तमाम तरह के जो नरसंहार है उसके जांच के लिए, उस आयोग को नीतीश कुमार की सरकार आई और उन्होंने सबसे पहले बंद करने का काम किया। तो ये एक सवाल उठता है। और बिहार में दलित महादलित कर कर करके दलितों का बंटवारा करने का काम किए, दलितों को मानसिक रूप से अलग करने का काम किए। यही है कि फूट डालो और राज करो की नीति अपना रहे हैं। ये बिहार के सभी दलित महादलित आदिवासी भाई बहुजन भाई सब कोई समझ गए हैं कि नीतीश कुमार की सरकार इस बार आने वाली नहीं है। कोई भी आप लुभावना अनाउंस कर दे, चुनावी घोषणा कर दे, वो बात अब झांसे में नहीं आएंगे इस बार।
Chirag Paswan ने मोर्चा निकाल दिया नीतीश के खिलाफ, क्या ऐसे में RJD को फायदा होने जा रहा है या नहीं?
बिल्कुल चिराग Chirag Paswan जी अभी लगातार लगातार जो सत्ता से सवाल कर रहे हैं, जिस तरह से रामविलास पासवान जी लगातार सत्रह पिछले जो दो हज़ार चौदह में उनका गठबंधन एन डी ए से नहीं हुआ था, उसके पहले लगातार वो आर एस एस और bjp को काउंटर करते आ रहे थे। तो कहीं ना कहीं अब Chirag Paswan में ये दिख रहा है कि वो सत्ता से सवाल कर रहे हैं और उनका सवाल बिल्कुल जायज़ है। और अगर Chirag Paswan जो बोल रहे हैं कि हम इतने एक सौ तैंतालीस सीटों पर अगर बिहार में और सौ सीटों पर jdu के खिलाफ उतारेंगे तो इसका फायदा महागठबंधन को होगा, Tejasvi Yadav जी को होगा और सभी कोई, भाजपा हो, लोजपा हो, राजद हो, अब कोई नहीं चाह रहा है कि नीतीश कुमार की सरकार बिहार में वापस आए। सभी कोई इनसे पक चुके हैं, अब एक एक रिजेक्टेड सी एम हो चुके हैं और नेता हो चुके हैं।
भाजपा ने भी रिजेक्ट कर दिया है।
एकदम भाजपा खुलेआम, ये भाजपा की रणनीति, Chirag Paswan भाजपा के इशारों पर ही बोल रहे हैं। ये आपको आ, सभी को पता है कि लोक जनशक्ति पार्टी आ, के जो संस्थापक हैं आदरणीय रामविलास पासवान जी, वो केंद्र में मंत्री हैं और एन डी ए के सहयोगी हैं, तो बगैर भाजपा के सपोर्ट के Chirag Paswan इतना नहीं बोलते।
पिछले चार साल से पांच सालों में जो दलित महिलाओं के साथ घटना घटी है, उत्पीड़न जो हुई है, उसके खिलाफ आज तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया। क्या आपकी पार्टी या आप जो है इसके खिलाफ खिलाफ कोई ठोस कदम उठाएंगे?
बिल्कुल, देखिए हमारा काम ही है सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़ना। मैं सरकार में रहूं, विधायक रहूं ना रहूं, मंत्री रहूं ना रहूं, भविष्य में बनेंगे, ये भविष्य की बात है। पर हम लोगों ने हमेशा दलित पिछड़ों का जो पर जो अत्याचार हुआ उसके लिए आवाज़ बुलंद किया है। और हम जिस पार्टी के लिए अब पार्टी से जुड़ेंगे उस पार्टी की भी सामाजिक न्याय की नीति रही है, समानता की नीति रही है, गरीब शोषितों को आवाज़ देने का काम किया है। तो हम लोग हमेशा से करते आए हैं, आगे भी करते रहेंगे। और इन तमाम तरह की जो घटनाएं हुई हैं दलित महिलाओं पर, चाहे वो रेप की घटना हो, अत्याचार की घटना हो, कई लोगों का घर जला दिया गया, कई लोगों को तो इस पे हम लोग लगातार आंदोलन कर रहे हैं, सवाल भी उठा रहे हैं।
इस बात का लगातार डर है कि भाजपा जो है चुनाव जीतने के लिए कुछ ना कुछ नया कुकांड करती है। पुलवामा अटैक हुआ, लोकसभा जीत गए। क्या आपको भी इस बात का डर है कि बिहार में कुछ ऐसी घटना ना घट घटाई जाए ताकि bjp जो है फिर लीड हो जाए?
ने बिहार में घटना सांप्रदायिक दंगे आ, की खबरें आ, सुन रहे हैं कि जिस तरह से चुनाव नज़दीक आ रहा है तो कहीं ना कहीं फिर से ये गाय वाला कांड, मुसलमान, हिंदू धर्म, इस्लाम धर्म, ये सब गतिविधियां जो आर एस एस की एजेंडा है, फूट डालो शासन करो की नीति है, कभी जाति के नाम पे लड़ा देना, कभी धर्म के नाम पे लड़ा देना, तो ये तो स्वाभाविक है, ये उनका एजेंडा है, उनका पार्टी का मैनिफेस्टो में है कि वो कभी नहीं चाहते हैं कि लोग बराबरी में आए, समानता में रहे और चैन से रहे भारत के लोग। पुलवामा हो चाहे बहुत सारी घटनाएं हुई है जिन पर आरोप लगा है, उनको जवाब वो सब नहीं दे पाए हैं।